Hello students, welcome back to Yupp Master. और आज की हमारी क्लास में है double membrane bound cell organelles. And double membrane bound cell organelles जब हम लोग पढ़ रहे हैं तो आपको एक बात को याद रखना है कि अभी तक हम लोगों ने जो कंपेयर जो अभी तक कंप्लीट किया हुआ है वो है single membrane bound cell organelles के ज़्यादातर पार्ट्स, जिसे एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम में हम लोगों ने पढ़ा था। हालांकि मैंने आपको ये कहा था कि double membrane bound cell organelle एक तरीके का सिस्टम नहीं बना रही हैं या वो किसी तरीके का एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम क्रिएट नहीं करती हैं। तो जब ये वाले करेक्टर उसके बारे में आपको बताया कि endo membrane system single membrane bound cell organelles ने बनाया था, double membrane bound cell organelles ने एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम नहीं बनाया है, तो आपको एक बात याद रखनी है कि वो कौन सी ऑर्गेनल्स हैं जो डबल मेम्ब्रेन बाउंड होती हैं। Double membrane bound cell organelles में हम आज पढ़ने वाले हैं mitochondria और दूसरा क्लोरोप्लास्ट के बारे में। क्लियर? या फिर क्या ये mitochondria और plastids के बारे में। क्लोरोप्लास्ट जनरली बहुत कॉमन स्ट्रक्चर स्टडीड है, इसलिए उसी का जिक्र बार बार निकलता रहेगा। ठीक है, तो double membrane bound cell organelles में मेरे पास दो नाम हैं, एक जिसे मैं कह रहा हूं mitochondria और दूसरा जिसे मैं कह रहा हूं plastids. इन दो के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, mitochondria और plastids के बारे में। चलिए mitochondria और plastids पढ़ने के बाद बाकी चीज़ें समझते हैं, उसमें क्या चीज़ें आएंगी। तो mitochondria और प्लास्टिड में पहला नाम आता है mitochondria का। mitochondria नाम ये नहीं है, शुरू में एक अलग नाम से जाना जाता था जिसे हम लोग कहते हैं फिला। फिला का मतलब तो होता है कोई थ्रेड या फिलामेंट, क्लियर, धागे के जैसा। नाम पढ़ा पता लगेगा क्यों। फिर सुनो, माइटोस का भी मतलब होता है थ्रेड और कॉन्ड्रियोम का मतलब होता है मेटाबॉलिकली एक्टिव पार्ट। कॉन्ड्रियोम का मतलब है मेटाबॉलिकली एक्टिव पार्ट। Cell के कंटेंट जो मेटाबॉलिकली एक्टिव हैं उन्हें कॉन्ड्रियोम में इंक्लूड करते हैं ऐसा। तो mitochondria कहाँ है? तो mitochondria उन सभी यूकैरियोटिक cell में है जो एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं, जो एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं यानी ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी जहां पर होती है, तो एरोबिक सेल्स में mitochondria मिलेगा।
ठीक है, एरोबिक सेल्स में अगर mitochondria मिलेगा तो आप ये कहते हो कहाँ, तो चाहे वो प्लांट cell हो या एनिमल cell, दोनों ही वो cell जो ऑक्सीजन को एक्सपोज और एरोबिक रेस्पिरेशन करने वाले होते हैं, वो ऐसा एरोबिक रेस्पिरेशन mitochondria की हेल्प से कंप्लीट करेंगे। क्लियर? mitochondria के लिए आप कह सकते हो कि वो मैमेलियन आरबीसीज में एब्सेंट है। डाउट आया फिर मैमेलियन आरबीसी में एरोबिक रेस्पिरेशन होगा क्या? आंसर है नहीं होगा। क्लियर? आप ये भी जाने कि अगर cell मेटाबॉलिकली एक्टिव है तो उसमें mitochondria के नंबर इंक्रीज करते हैं। I repeat, metabolically active cells के अंदर mitochondria के नंबर ज्यादा होंगे। तो क्वेश्चन आया कि किस में ज्यादा है, लिवर cell में ज्यादा है या मसल cell में ज्यादा है? तो बात की जाती है नहीं नहीं, मसल cell में नहीं, लिवर cell में ज्यादा मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है। तो लिवर cell में मेटाबॉलिकली एक्टिव सेल्स ज्यादा होने के कारण वहां पर ही आप ये कहिए वहां पर mitochondria के नंबर भी कैसे होंगे, ज्यादा। एक डिवाइडिंग cell के साथ में भी या cell डिवीजन के साथ में भी mitochondria के नंबर इंक्रीज करते रहते हैं। क्लियर? आप वैसे ये कह सकते हो कि mitochondria ओरिजिनेट कैसा हुआ, मैंने कहा mitochondria डिवाइडिंग cell के साथ इंक्रीज करता रहता है अगर नंबर में, तो ऐसा लग रहा है जैसे mitochondria भी डिवाइड करता है। आंसर है हाँ, mitochondria भी डिवाइड या मल्टीप्लाई करते हैं, जिस मेथड को कहते हैं binary fission. Mitochondria increases in number by binary fission. ये तो कुछ बैक्टीरिया के जैसी बात हो गई, जैसे बैक्टीरिया में बाइनरी फिजन से cell के नंबर इंक्रीज होते हैं, वैसे हम mitochondria की बात कर रहे हैं कि वो डिवाइड करेगा या वो मल्टीप्लाई नंबर करेगा और उसके नंबर्स बढ़ते चले जाएंगे, बाइनरी फिजन वो प्रोसेस होगी। क्लियर? ऐसी चीज इसके बारे में हम लोग बता सकते हैं। नेक्स्ट जो हम लोग एक्सप्लेन कर रहे हैं उसको भी समझें कि और क्या बता सकते हैं। सुनिएगा mitochondria के स्ट्रक्चर के बारे में। Mitochondria double membrane bound cell organelle है, क्लियर, और उसे माइक्रोस्कोप के नीचे स्टेन करने के बाद भी बहुत ज़्यादा क्लियरली नहीं देख पाया। कारण बहुत सिंपल था, जितना वो लंबा है उसके कंपैरिजन में उसकी विड्थ बहुत कम है। मतलब माइक्रोस्कोप के नीचे वो कैसी थ्रेड के जैसी एक स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, उसको स्टेन करने के लिए हम लोग जनरली यूज करते हैं क्रिस्टल वॉयलेट। उसको हम लोग जनरली क्रिस्टल वॉयलेट से स्टेन करेंगे। बात ये जान ले, मैं कह रहा हूँ क्रिस्टल वॉयलेट से स्टेन कर सकते हो, या फिर एक दूसरी चीज होती है उसका नाम है जेनस ग्रीन बी। क्लियर, उसका नाम जेनस ग्रीन बी है, जिससे उसको कलर किया जा सकता है। अपीयरेंस कैसा है, थ्रेड के जैसा है। मैंने आपको पहले ही बोल दिया माइटोस मतलब थ्रेड, माइटोस का मतलब है thread. Clear, longer as compare to it is wider, right. तो the size and the shape of the mitochondria however depends on the physiological conditions of the cell and osmotic concentration. ये H plus मतलब प्रोटॉन्स कितने हैं मीडियम में, इसके ऊपर डिसाइड होगा कि mitochondria फूला हुआ है या सिकुड़ा हुआ है। आगे समझेंगे रेस्पिरेशन चैप्टर के अंदर इसकी बहुत डिटेलिंग आती है, वहां पर इन चीज़ों को हम बहुत आसानी से एक्सप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, तो हम इन चीज़ों के बारे में अगर जान रहे हैं कि स्ट्रक्चर क्या है तो स्ट्रक्चर से आगे बढ़ते हैं, स्ट्रक्चर को समझते हैं, एक के बाद एक पार्ट्स को जानेंगे। जरा इसके बारे में देखूं क्या, क्रिस्टल वॉलेट या जेनस ग्रीन बी से स्टेन करने के बाद ये सॉसेज शेप का स्ट्रक्चर जो है, सॉसेज शेप का ये जो स्ट्रक्चर है उसके पास है दो मेम्ब्रेन था, तो ये क्लोज हमने कट किया है ताकि इनर पार्ट्स की स्टडी की जा सके। जैसे मैं कहता हूं ये आउटर न्यूक्लियर आउटर मेम्ब्रेन है mitochondria की, जो कंपेरेटिवली ज्यादा परमिएबल होती है, कारण इसके पास पोरिन्स हैं, इसके पास क्या है, पोरिन्स प्रेजेंट हैं। जबकि इनर मेम्ब्रेन जो होगी वो लेस परमिएबल होती है, इनर मेम्ब्रेन लेस परमिएबल होती है और उसका कारण बोलते हैं वहां पर कार्डियोलिपिन की प्रेजेंस। वहां पर क्या प्रेजेंट है, कार्डियोलिपिन्स। ये परमिएबिलिटी को कम करता है। क्वेश्चन यही आता है, मेम्ब्रेन लेस परमिएबल कैसे हुई, आंसर है कार्डियोलिपिन्स के कारण हुई। अगली बात कि आप ये कहेंगे कि उसके ऊपर कुछ इनफोल्डिंग्स हैं, हाँ ये देखो अंदर फिंगर के जैसी प्रोजेक्शन जाती हुई दिखाई दे रही है। क्लियर, ये जो फिंगर के जैसी प्रोजेक्शंस अंदर मैट्रिक्स में या फिर अंदर की तरफ जा रही है mitochondria में, वो स्ट्रक्चर कहलाती है क्रिस्चे, उसे हम लोग क्रिस्ची कहेंगे। क्रिस्ची वो जगह है जहां पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन प्रेजेंट होती है या फिर एटीपी सिंथेसिस होता है। डिटेल में आ रहे हैं उसके ऊपर। तो ये सारी चीज इसकी फिर सुनिए, दो मेम्ब्रेन के बीच में जो जगह होती है वो आउटर चैम्बर, आउटर चैम्बर है, या उसी को इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कह सकता हूं। इसी का दूसरा नाम है पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस, पीएमएस बोले तो peri mitochondrial space. Okay, PMS का मतलब ये होता है। फिर आप कहते हो कि अंदर भी एक चैम्बर उसमें है, इस अंदर के चैम्बर को इनर चैम्बर ही बोलेंगे, या इसे आप मैट्रिक्स कह सकते हो। मैट्रिक्स वो जगह है जहां पे एरोबिक रेस्पिरेशन का एक स्टेप होता है, नाम होता है क्रेब्स टीसीए साइकिल। दूसरा, ये वो जगह है जहां पे न केवल क्रेब्स टीसीए साइकिल के एंजाइम है बल्कि कई सारे प्रोटीन सिंथेसिस के भी एंजाइम्स वहां पर प्रेजेंट होते हैं जो लाइट इंडिपेंडेंट रहेंगे। क्लियर, आप ये कहते हो कि ये जो मैट्रिक्स वाली जगह होती है, क्लियर, ये जो इनर चैम्बर है ये वो वाली जगह है जहां पर सेवेंटी एस राइबोसोम प्रेजेंट है, जो protein factories of the cell होती हैं। वहां पर एक डीएनए मॉलिक्यूल है, एक है इसलिए सिंगल मॉलिक्यूल बोल रहा हूं, डबल स्ट्रैंडेड है, सर्कुलर होता है। ठीक है, आप ये कहते हैं कि mitochondria फिर वो cell ऑर्गेनल होगी जिसके पास न्यूक्लियस के अलावा डीएनए प्रेजेंट होगा, इसे एक्स्ट्रा न्यूक्लियर जीन कहेंगे। हम कह रहे हैं न्यूक्लियस के अलावा कहीं डीएनए प्रेजेंट हो तो उसे एक्स्ट्रा न्यूक्लियर जीन्स कहते हैं या साइटोप्लाज्मिक जीन कहते हैं। तो mitochondria में एक्स्ट्रा न्यूक्लियर जीन होती हैं। क्लियर, यही वो जीन है जिनके पास mitochondria में काम करने वाले कई सारे एंजाइम, सारे नहीं कई सारे एंजाइम की इंफॉर्मेशन प्रेजेंट होगी। क्लियर? तो ये seventy S ribosome, circular DNA का होना, क्लियर, ये सारे फीचर्स इसके साथ में बताए जा सकते हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, कैरेक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंटली बताए जाते हैं। चलिए इनफोल्डिंग कैसी है उसके बारे में समझते हैं। क्लियर? इनफोल्डिंग के कैरेक्टर के बारे में समझते हैं। ये इनफोल्डिंग्स हैं और इनफोल्डिंग्स को हम लोग कह रहे हैं किसके ऊपर प्रेजेंट है, उसे हम लोग इनफोल्डिंग्स को कहते हैं क्रिस्टे। क्रिस्टे के ऊपर जो स्ट्रक्चर प्रेजेंट है उनका नाम है ऑक्सीजोम। क्लियर? ये स्ट्रक्चर क्या होते हैं? ऑक्सीजोम। ऐसे दिखाई देते हैं बेटा, देख वो पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस की साइड है, ये साइटोजोल की साइड है। मतलब कौन सी side? Sorry not cytosol, this is a place for what? Matrix side. ये मैट्रिक्स साइड है। क्लियर? ये मैट्रिक्स साइड होगा। अब मैं कह रहा हूं इसके लिए कि अगर कोई पूछे कि ऑक्सीजोम कैसे दिखता है तो ऑक्सीजोम इस तरीके का दिखाई देता है। फंक्शन बताता हूं ऑक्सीजोम क्या कहता है। ऑक्सीजोम में ये जगह कहां की तरफ है? पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस की साइड, और ये वाली जगह कहां की तरफ है? मैट्रिक्स साइड पे प्रेजेंट है। अब सुनो मेरी बात, यहां से क्या होता है? प्रोटॉन इकट्ठे होते हैं। यहां से पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस से प्रोटॉन इकट्ठे होते हैं और ये प्रोटॉन जब F1 head को क्रॉस करते हैं या फिर यहां से स्ट्राइक करते हैं तो आप ये कहते हो कि यहां पे एक रिएक्शन होता है। वो रिएक्शन क्या है? वो है ADP plus inorganic phosphate और यहां बन जाता है ATP। लो, प्रोटॉन की मूवमेंट या प्रोटॉन की एनर्जी को यूज करके हमने ATP synthesise किया। ये काम कौन करता है? ऑक्सीजोम करते हैं। क्लियर? ऑक्सीजोम प्रोटॉन की एनर्जी को यूज करके ATP बनाने वाला बॉन्ड बनाते हैं, इसीलिए आप कह रहे हो कि ऑक्सीजोम बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी पार्ट ऑफ एक्सोसोम जानो हम लोग, क्योंकि इसको F naught F one particle कह रहे थे, तो F नॉट कौन है? बेस। ये वो जगह है जो प्रोटॉन चैनल की तरह काम करेगी, मतलब प्रोटॉन का रास्ता है। ठीक है, ये प्रोटॉन का रास्ता है। और हेड क्या है? हेड के लिए हम कहते हैं कि हेड एंजाइमेटिक इन नेचर होता है, हेड एंजाइमेटिक इन नेचर है। तब आप ये कहते हो कि ये पूरा स्ट्रक्चर जिसे आप लोग एफ नॉट एफ वन कह रहे हो वो एटीपी सिंथेसिस का काम करेगा, यानी एटीपी सिंथेस कॉम्प्लेक्स की तरह काम करने वाला है। फंक्शन ध्यान रहे, एरोबिक रेस्पिरेशन चैप्टर का नाम आगे आएगा और उसके अंदर हम लोग इसको डिटेल में पढ़ेंगे। क्लियर? रेस्पिरेशन इन प्लांट्स जब पढ़ा जाता है तो वहां पर ऑक्सीजोम का स्ट्रक्चर फिर से डिटेल में हम लोग पढ़ सकते हैं। तब तक रफली ये जान लो कि ऑक्सीजोम में एक पार्ट बेस है, एक पार्ट हेड है और एक स्टॉक है, स्टॉक्ड पार्टिकल है। क्लियर? और ये स्टॉक्ड पार्टिकल जो होंगे एटीपी सिंथेसिस में काम करेंगे। क्लियर? ये mitochondria के अंदर क्या हो रहा है वो, mitochondria का in that cases total function क्या हुआ।
mitochondria का टोटल फंक्शन क्या हुआ? एक, mitochondria को power house of the cell कहते हैं। Power house of the cell का मतलब clear, power house of the cell का मतलब क्या हुआ? क्योंकि ये एटीपी सिंथेसिस करता है, सिंथेसाइज एटीपीज, और एटीपीज मतलब energy currency of the cell, ये energy currency of the cell होते हैं। ओके, तो ये कंडीशन हम इसके अंदर एक्सप्लेन कर सकते हैं because कि mitochondria ने cell की एनर्जी रिक्वायरमेंट फुलफिल की है, इसलिए हम लोग उसको power house of the cell मानेंगे। नंबर दूसरा, mitochondria is the place जहां पर अमाइनो एसिड्स का सिंथेसिस होता है, और हम लोग कहते हैं वो जगह जो एक्स्ट्रा न्यूक्लियर जीन को कैरी करेगी, इसका इनहेरिटेंस पे इंपैक्ट हो सकता है। यानी mitochondria की जीन ऐसी हो सकती हैं जो न्यूक्लियस की जीन के एक्सप्रेशन को अफेक्ट करती हो, उसके ऊपर इंपैक्ट डालती हो। ठीक है, इन चीज़ों को पढ़ा जा सकता है इन डेप्थ स्टडीज में। हम mitochondria को किसी बैक्टीरिया से कंपेयर कर सकते हैं। ठीक है, कैसे, सुनिएगा। Mitochondria as a bacteria, clear. और मैं और पर्टिकुलर बोलूं तो कौन सा ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, और अगर स्पेसिफिकली बोलूं तो वो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के जैसा होगा। चलिए थोड़ा सा बड़ा लिख देते हैं, आप कह रहे थे बड़ा लिखिएगा साइज में। तो mitochondria as gram negative bacteria, वो कौन से करेक्टर है जो mitochondria को ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के जैसा बनाते हैं? तो आप ये देखिए, पहली चीज जो मैं बोल रहा हूं, आउटर मेम्ब्रेन जो ज्यादा परमिएबल थी उसके ऊपर क्या प्रेजेंट है? पोरिन्स प्रेजेंट है। क्लियर, आउटर मेम्ब्रेन पे पोरिन्स का प्रेजेंस होता है। नंबर दूसरी चीज या दूसरा करेक्टर आउटर मेम्ब्रेन के बाद में अगला करेक्टर जो बैक्टीरिया के जैसा है, multiply by binary fission, binary fission से मल्टीप्लाई करते हैं। बैक्टीरिया भी बाइनरी फिशन करता है, ठीक है, ओके। फिर सुनो तीसरा, इसके पास प्रेजेंट है क्या? सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। अच्छा, बैक्टीरिया के पास में भी तो जीनोम के नाम पर सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए का सिंगल मॉलिक्यूल है। चौथा, सेवेंटी एस राइबोसोम्स जो बैक्टीरिया के साइटोप्लाज्म में भी प्रेजेंट होते हैं, और एटीपी सिंथेसिस बैक्टीरिया भी करता है, ये भी करेंगे। Wait wait wait, protein synthesize करने के लिए क्या चाहिए रहती है? जीन्स जिसमें इंफॉर्मेशन हो प्रोटीन को सिंथेसाइज करने की, एनर्जी जो एटीपी से मिल जाएगी, राइबोसोम जिसे protein factories of the cell या साइट ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस कहते हैं। ठीक है, ये तीन चीजें क्या हैं? Capable to synthesize its proteins. हाँ ठीक है, ओके। ये गजब हुआ। हमने cell की डेफिनेशन पढ़ी थी, याद आ रहा है? हमने cell की डेफिनेशन फर्स्ट क्लास में पढ़ी थी, cell as a basic unit of life, और मैंने कहा था कि cell की डेफिनेशन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के टर्म में डिफाइन करो तो पता लगेगा कि मीडियम के अंदर जो इंडिपेंडेंट रह सकता हो, अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी चला सके, यानी अपने एंजाइम खुद बना सके, और जरूरत पड़ने पर अपनी रेप्लिका जनरेट करता हो, मतलब बाइनरी फिजन या रिप्रोडक्शन करता हो, उसे हम लोग cell के इक्विवेलेंट मानेंगे। तो क्या मैं mitochondria को cell के इक्विवेलेंट मान सकता हूं? क्वेश्चन है, हाँ मैं मान सकता हूं, लेकिन क्या वो इंडिपेंडेंट cell है? आंसर है नहीं, वो इंडिपेंडेंट cell नहीं हुआ। हमने mitochondria को किसके इक्विवेलेंट माना है? हमने mitochondria को इक्विवेलेंट मान लिया cell के, कौन से? प्रोकैरियोट या eukaryote? Prokaryote, equivalent to bacterial cells. Autotrophic या हेटेरोट्रॉफिक? ऑब्वियसली हेटेरोट्रॉफिक यार। Clear? Mitochondria equivalent to bacterial cell है, बट कुछ दिक्कत है क्या? But some of the required proteins are provided by cytoplasm. कुछ प्रोटीन जो है वो साइटोप्लाज्म प्रोवाइड करेगा, कुछ प्रोटीन साइटोप्लाज्म प्रोवाइड करेगा, इसलिए mitochondria जो है वो पूरी तरीके से फ्री नहीं है, वो डिपेंडेंट है अपने cell पे जिसके अंदर वो प्रेजेंट है। वो कहता है तुम मुझसे एटीपी लो, किराए ले लो, लेकिन मुझे रख लो और मेरे जो प्रोटीन मुझे चाहिए वो मुझे बना के दे दो। क्लियर? यानी आप ये कहते हो कि mitochondria के एंजाइम्स को बनाने वाले जीन कहाँ कहाँ हैं? तो mitochondria के एंजाइम्स को बनाने वाले जीन एक mitochondria में और दूसरा न्यूक्लियस में है। समझे मेरी बात? आप कहिए but some of the proteins are provided by the cytoplasm, therefore mitochondria free नहीं है। mitochondria को क्या मानेंगे? mitochondria को बैक्टीरियल एंडोसिम्बायोंट कहते हैं। mitochondria को बैक्टीरियल एंडोसिम्बायोंट कहेंगे। Clear? That will be named as bacterial endosymbiont. That's it. इतना इजी सा है, बहुत आसानी से स्टेट किया जा सकता है। बैक्टीरियल क्यों कहा? क्योंकि mitochondria बैक्टीरिया के जैसा था। सिम्बायोंट क्यों? एसोसिएट हो गया। मैं अलग से पॉइंट लिख दे रहा हूं और एक एनालिसिस लिख दे रहा हूं इसका। वो क्या मैं बोल रहा हूं कि mitochondria के एंजाइम के लिए जीन कौन सी रिस्पॉन्सिबल हैं? mitochondria के एंजाइम्स को बनाने वाली जीन्स कहाँ होती है? आंसर है एक mitochondria में होती है और दूसरी कहाँ होती है बोलो? दूसरी कहाँ होती है? वो न्यूक्लियस में होती है। क्लियर? वो mitochondria में और न्यूक्लियस में होती है, दोनों में। यानी mitochondria ऑटोमेटिकली किस पे डिपेंडेंट हो गए हैं? न्यूक्लियस पे डिपेंडेंट हो गए हैं। और cell जिसका न्यूक्लियस यहाँ पे हेल्प कर रहा है mitochondria को रहने के लिए, वो cell एटीपी के रिक्वायरमेंट के लिए mitochondria पे डिपेंडेंट है। गिव एंड टेक की पॉलिसी है भाई साहब, इसी को सिम्बायोसिस कहते हैं। Cell के अंदर है इसलिए एंडो। क्लियर? और खुद mitochondria बैक्टीरिया के इक्विवेलेंट है इसलिए बोला बैक्टीरियल एंडोसिम्बायोंट। और सुनो, क्योंकि वो इतना सब कुछ खुद कर सक खुद कर सकते हैं। क्लियर? इतना सब कुछ खुद कर सकते हैं। क्या? खुद की कॉपी बनाना, खुद के एंजाइम्स बनाना, ऐसा सब कर सकते हैं। तो कहते हैं यार ऐसा लग रहा है जैसे ये ऑटोनॉमस है, cell के इक्विवेलेंट है, ऑटोनॉमस है, लेकिन क्या पूरी तरीके से है? नहीं। कैसा है? सेमी। क्यों है सेमी? याद रहेगा ना रीजन? याद रहेगा ना रीजन? ये रहा, mitochondria सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनल है, ऑटोनॉमस नहीं है। ऑटोनॉमी अगर कोई बोलता है, बोलता है हाँ वो अपनी जीन रखता है, वो प्रोटीन सिंथेसाइज कर सकता है अपने, इसलिए वो ऑटोनॉमस है, खुद की कॉपी बना सकता है न्यूक्लियस से इंडिपेंडेंट हो रहकर। लेकिन cell पे वो डिपेंडेंट है अपने कुछ प्रोटीन्स के कारण, इसीलिए सेमी ऑटोनॉमस कहूंगा, फुल्ली ऑटोनॉमस नहीं कहूंगा। याद रखना ये कंपैरिजन आगे भी आएगा। ओके, चलिए हम mitochondria को यहाँ कंक्लूड करते हैं। mitochondria प्लूरल है बेटा, सिंगुलर को माइटोकॉन्ड्रियन कहते हैं। ठीक है, हम आगे बढ़ रहे हैं, हमें आगे के टॉपिक के ऊपर ध्यान देना और आगे का टॉपिक जो आ रहा है वो है plastids. क्लियर? आगे का टॉपिक है जिसे कह रहे हैं plastid, another double membrane bound cell organelle in plant cells. Animal cell में प्लास्टिड नहीं है, यानी आप जहां इन्हें देखेंगे वो प्लांट सेल्स होंगे, वो यूग्लेनॉइड्स होंगे। क्लियर? ऐसी जगह पर आप plastids को देखते हैं।
हालांकि एल्गल में, एल्गल cell में भी आप प्लास्टिड को देख सकते हैं। आप ये कह सकते हो these are easily observed under the microscope as they are large in size. एक mitochondria के कंपैरिजन में प्लास्टिड ज्यादा बड़ा है, याद रखिएगा। क्लियर? प्लास्टिड जो होते हैं वो mitochondria से साइज में बड़े होते हैं। प्लांट cell में प्लास्टिड बड़ा, mitochondria नहीं। एनिमल cell में ऑब्वियसली mitochondria. क्लियर? तो नेक्स्ट बात, अकरेंस के बाद अगली जो चीज आती है, आप ये भी जानिए, mitochondria सॉरी प्लास्टिड में अलग अलग टाइप के पिगमेंट है और यही इनके क्लासिफिकेशन का रीजन बना है। क्लियर? आप ये कह सकते हो कि डिफरेंट पार्ट्स को डिफरेंट पिगमेंटेशन इंपार्ट करना प्लास्टिड का फंक्शन है। वो अगर कलर प्रोवाइड नहीं करेंगे तो वो स्टोरेज का काम करते होंगे। क्लियर? ऐसे में हमारे पास जो डिफरेंट नाम हो जाते हैं, क्लोरोफिल वाले को क्लोरोप्लास्ट, सिर्फ कैरोटिनॉइड हुआ तो क्रोमोप्लास्ट, और क्लोरोफिल और कैरोटिनॉइड दोनों ही नहीं है, मतलब कलरेशन है ही नहीं, तो उसे बोलते हैं ल्यूकोप्लास्ट। ऐसे तीन टाइप के plastids हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। क्लियर? ये तीन टाइप के प्लास्टिड है। इंटरेस्टिंगली ये तीन टाइप के प्लास्टिड जो होते हैं वो इंटरकन्वर्टिबल हैं। मतलब ऐसा कि क्लोरोप्लास्ट जो ग्रीन कलर का प्लास्टिड है उसके पास क्लोरोफिल ए बी होता है, साथ में प्रेजेंट होता है कैरोटिनॉइड्स, साथ में कैरोटिनॉइड्स भी प्रेजेंट होगा। ये क्लोरोप्लास्ट कन्वर्ट हो जाता है क्रोमोप्लास्ट में। कब? जब मैं लिख दूंगा माइनस क्लोरोफिल, जब उससे क्लोरोफिल चला जाए तो क्या बना लेगा? क्रोमोप्लास्ट बना लेगा। ये ग्रीन नहीं, बाकी किसी भी कलर का हो सकता है। इनके पास क्या प्रेजेंट है? कैरोटिनॉइड्स प्रेजेंट है। यहाँ पे कैरोटिनॉइड प्रेजेंट होते हैं। देख लो भाई, क्लोरोफिल चला गया है, मतलब हम ये कह रहे हैं कि हरा टमाटर लाल हो गया, क्लोरोप्लास्ट क्रोमोप्लास्ट हो गया। क्लियर? वो डिफरेंस जो आ रहा है वो इसी बेसिस पे आ रहा है कि वहां से क्लोरोफिल चला जाए तो। नेक्स्ट आप कहते हैं क्रोमोप्लास्ट से ल्यूकोप्लास्ट बनेगा, क्रोमोप्लास्ट से ल्यूकोप्लास्ट। देखो मैंने कोई कलर नहीं डाला, एक्चुअली वो है ही क्या, कलरलेस। क्लियर? पहली बात तो नॉन ग्रीन मतलब ग्रीन नहीं है, प्लस कलरलेस भी है, कोई कलर उसके पास नहीं है, उसके पास पिगमेंट नहीं होते। क्लियर? कैरेटिनॉइड्स, क्लोरोफिल्स, ये दोनों कैसे हैं? एब्सेंट। ये दोनों ही चीजें क्या होती हैं? Absent. Okay, clear? Non green colourless plastids या कैरोटिनॉइड्स की बात करूं, क्लोरोफिल की बात करूं तो ये एब्सेंट है। और फिर ये कहता हूं कि ल्यूकोप्लास्ट से क्लोरोप्लास्ट या क्लोरोप्लास्ट से ल्यूकोप्लास्ट का बनना अगर हुआ तो उस बेसिस पे आप कहते हो कि ये कन्वर्जन पॉसिबल है। ल्यूकोप्लास्ट वो है जो कलरलेस है, तो ल्यूकोप्लास्ट क्या करता है? तो ल्यूकोप्लास्ट का काम होता है स्टोरेज करना। क्लियर? क्रोमोप्लास्ट का काम क्या होता है? पिगमेंटेशन प्रोवाइड करना। कहां पे, किसको पिगमेंटेशन प्रोवाइड करता है? क्लियर? क्रोमोप्लास्ट क्या करता है? Pigmentation ऑफ फ्लावर्स, कोई वेरीगेटेड लीव होती हो, मतलब पर्पल कलर की, येलो टाइप की, उस तरीके की लीव्स। फ्रूट्स का कलर, समटाइम्स कंडेंस्ड रूट, हाँ वो जो कंडेंस्ड अंडरग्राउंड रूट्स होती हैं, जैसे कौन, कैरेट, टर्नेप, क्लियर। ये जो एग्जाम्पल है बीट रूट, ये कलर्ड रूट जो है वो किसके कारण कलर्ड है, क्रोमोप्लास्ट के कारण कलर्ड है, क्लियर। तो ये चीजें आपको पता रहनी चाहिए कि क्रोमोप्लास्ट कहाँ हुआ। ल्यूकोप्लास्ट का रोल क्या है मैंने पहले बता दिया, ये क्या है, स्टोरेज plastids हैं, ये स्टोरेज प्लास्टिड है, ये स्टोरेज का काम करते हैं। जैसे जैसे है कि वन अमाइलोप्लास्ट, अमाइलोप्लास्ट मतलब अमाइलो का मतलब है शुगर के लिए, तो स्टार्च को जो स्टोर करे, जैसे पोटैटो ट्यूबर के अंदर स्टार्च स्टोर होता है, उन्हें हम लोग कहते हैं अमाइलोप्लास्ट। वैसे ही ऑयल को स्टोर करने वाले ल्यूकोप्लास्ट यानी प्लास्टिड को हम लोग कहते हैं ओलियोप्लास्ट। अगर प्रोटीन स्टोर होता हो तो नाम एल्यूरोप्लास्ट होता है, क्लियर। कोई पूछे कहाँ, तो मैं कहूंगा लाइक एल्यूरोन ऑफ, हमने पढ़ा है बेटा कहीं, क्लियर, सीड के डायग्राम में लेबर किया था एल्यूरोन लेयर को, एल्यूरोन ऑफ मेज ग्रेन, वहां पर क्या प्रेजेंट होगा, वहां पे एल्यूरोप्लास्ट प्रेजेंट होंगे। Plastid that stores protein, aleuroplast, clear. ये ल्यूकोप्लास्ट के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स हो जाते हैं। क्योंकि हम आ रहे हैं क्लोरोप्लास्ट के ऊपर, जरा देखो क्लोरोप्लास्ट कहाँ मिलता है। क्लोरोप्लास्ट के अकरेंस सिंपल है, ग्रीन सेल्स में मिलेंगे। वो सेल जो लाइट को एक्सपोज है और एयर को एक्सपोज है, जो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, उन सेल के पास क्लोरोप्लास्ट होगा। दूसरी चीज आप ये भी कहते हो कि अगर किसी लीफ के बारे में या प्लांट के बारे में बात कहें तो प्लांट में सबसे ज्यादा क्लोरोप्लास्ट मीजोफिल ऑफ लीफ में मिलता है, क्लियर। मीजोफिल ऑफ लीफ के पास most abundant number of chloroplast present होंगे। एक करेक्टर ये भी है कि ये साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस है, तो यानी जहां फोटोसिंथेसिस हो रहा, हो रहा है वहां पे प्लास्टिड है। अच्छा ठीक है, मीजोफिल फोटोसिंथेसिस वाली जगह होती है, समझे, ठीक। और सुनिए, मेरिस्टेमेटिक सेल्स जो रेगुलरली डिवाइड करते हैं उनके पास प्लास्टिड डिफरेंशिएटेड फॉर्म में नहीं होते, ना तो वो क्रोमोप्लास्ट शो करेंगे, ना ल्यूकोप्लास्ट शो करेंगे, ना क्लोरोप्लास्ट शो करेंगे। उनके पास जो होगा उसे कहते हैं प्रोप्लास्टिड्स। मेरिस्टेमेटिक सेल्स के पास जो चीज होती है उसे हम लोग कहते हैं प्रोप्लास्टिड।
ना कि क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट या ल्यूकोप्लास्ट। क्लियर? उनके पास जो भी है वो नॉन स्पेशलाइज्ड है, उसकी फेट अभी डिसाइडेड नहीं है। अगर मेरिस्टेम स्पेशलाइज्ड होगा तो उसके अंदर ये चीज आ जाएगी। क्लियर? देखें स्ट्रक्चर को पढ़ते हैं, कुछ और चीजें क्लोरोप्लास्ट के बारे में क्लियर हो जाएंगी। क्या क्या है स्ट्रक्चर के बारे में सुनिएगा। डबल मेम्ब्रेन बाउंड है, अगेन दो मेम्ब्रेन है, एक आउटर और एक इनर मेम्ब्रेन। आउटर और इनर मेम्ब्रेन को अलग अलग देख लीजिए, ये आउटर मेम्ब्रेन और ये इनर मेम्ब्रेन। क्लियर? तब बीच की जगह को हम लोग आउटर चैम्बर बोल सकते हैं या पेरीप्लास्टिडल स्पेस। इंटर मेम्ब्रेन जो स्पेस है यहाँ पे आउटर और इनर के बीच में, ये पिंक लाइन वाला, इसे हम लोग आउटर चैम्बर कह सकते हैं या इसी को पेरी प्लास्टिडल स्पेस कह लीजिए या इसी को इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कह लीजिए, जो आपको ठीक लगे। ओके, क्लियर बात? जबकि इनर मेम्ब्रेन यहां पर स्मूथ है, mitochondria से कंपेयर कर लो भाई, यहाँ पे आउटर मेम्ब्रेन इनर मेम्ब्रेन दोनों स्मूथ ही हैं। आउटर मेम्ब्रेन जरूर कैसी होती है? मोर परमिएबल, जैसे किसमें थी? mitochondria में। किसके कारण थी? पोरिन के कारण। यहां पर भी इनर मेम्ब्रेन लेस परमिएबल होगी, किसकी तरह? mitochondria की इनर मेम्ब्रेन की तरह। लेकिन हाँ, ये याद रखना कि इनर मेम्ब्रेन जो होगी उसके ऊपर कोई फोल्डिंग्स नहीं है। क्लियर? उसके ऊपर कोई भी फोल्डिंग नहीं मिलती, ये कंडीशन याद रहे। ओके, चलिए बाकी चीजें देखिए। थाइलेकॉइड क्या चीज होती है? थाइलेकॉइड ये एक इंडिविजुअल डिस्क के जैसा स्ट्रक्चर या बैग की तरह स्ट्रक्चर दिख रहा है। थाइलेकॉइड के लिए कहते हैं ये फोटोसिंथेटिक पिगमेंट की जगह है और ये वो जगह है जहां पे लाइट रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस होंगे। लाइट रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस में ऐसी चीजें होती हैं जिससे एटीपी बनता है प्लस ऑक्सीजन लिबरेट होती है। दोनों बातें इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। यहां तक के लिए मैं समझा। थाइलेकॉइड में एम्प्टी स्पेस होगी, empty space in the thylakoid is called as lumen. Thylakoid में एम्प्टी स्पेस है, थाइलेकॉइड में एम्प्टी स्पेस होगी जिसे हम लोग क्या कहते हैं? ल्यूमन कहते हैं। एम्प्टी स्पेस को हम पहले से ल्यूमन कह रहे थे, कोई नई बात नहीं लिखी है। क्लियर? चलो ये तो हो गई किसकी बात? थाइलेकॉइड की। दूसरी चीज हो जाती है स्ट्रोमा। स्ट्रोमा कौन है? स्ट्रोमा है Inner chamber. Clear? Stroma क्या है यहाँ पर? इनर चैम्बर है। धोखा ना खाएं, याद रखें, चाहे mitochondria हो या फिर प्लास्टिड हो, दोनों में इनर चैम्बर में कुछ चीजें सेम आएंगी। क्लियर? यहां स्ट्रोमा कह रहा हूं, उधर मैट्रिक्स कहा था, इसलिए इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं मैट्रिक्स ऑफ क्लोरोप्लास्ट। इसे मैट्रिक्स ऑफ क्लोरोप्लास्ट करके भी कह सकता था, मैट्रिक्स ऑफ क्लोरोप्लास्ट करके भी कह सकता था। नेक्स्ट देखिए, अगर ऐसा मैंने बोला तो इसके स्ट्रोमा यानी मैट्रिक्स ऑफ क्लोरोप्लास्ट में क्या क्या मिला? वहां पर भी डीएनए मॉलिक्यूल्स हैं, वो भी सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड होते हैं जैसा कि mitochondria के मैट्रिक्स में था। सेवेंटी एस राइबोसोम प्रेजेंट है जैसा कि mitochondria के मैट्रिक्स में था। एंजाइम्स जो यहाँ पे प्रेजेंट होंगे वो फोटोसिंथेसिस के डार्क रिएक्शन करवाते हैं। टोटल इन जो एंजाइम्स हैं वो लाइट डिपेंडेंट या लाइट इंडिपेंडेंट हैं, वो डार्क रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस के एंजाइम्स हैं या फिर प्रोटीन सिंथेसिस के एंजाइम्स हैं। क्लियर? तो कुछ सिमिलैरिटी क्लोरोप्लास्ट में और mitochondria में देखने को मिली। क्लियर? आउटर इनर मेम्ब्रेन होना, क्लियर, आउटर मेम्ब्रेन का मोर परमिएबल होना, इनर मेम्ब्रेन का लेस परमिएबल, सेवेंटी एस राइबोसोम मिलना, डीएनए का होना। क्लियर? और देखिए उसके पास एंजाइम होना जो क्या कर सकते हो, प्रोटीन सिंथेसिस कर सकते हो। ये चीजें क्लोरोप्लास्ट और mitochondria में कुछ रिजेम्बलेंस दे रही हैं, लेकिन याद रखो कि क्लोरोप्लास्ट वो cell है जो ऑक्सीजन को लिबरेट करता है। क्लियर? एटीपी सिंथेसिस जरूर सेम है, mitochondria में भी एटीपी सिंथेसिस होता है, लेकिन याद रखें कि mitochondria का एटीपी सिंथेसिस का मैकेनिज्म डिफरेंट है। वो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को ब्रेक करके एटीपी बनवाएगा और यहाँ जो एटीपी बनता है वो सनलाइट डिपेंडेंट बनता है। Clear? Light dependent ATP synthesis है और वहां पर ऑक्सीजन डिपेंडेंट एटीपी सिंथेसिस था। वहां ऑक्सीजन यूज हो जाती है, CO2 liberate होती है, और ये जगह है जहां ऑक्सीजन लिबरेट होती है, CO2 use हो जाती है। तो ये याद रहे भाई, क्लियर? ये याद रहना चाहिए कि आप क्लोरोप्लास्ट और mitochondria में कंफ्यूज हो सकते हो क्योंकि सिमिलैरिटी भी दिख रही है, डिफरेंसेस अकेले नहीं है। क्लियर? सिमिलैरिटीज तो ज़्यादा दिखाई देती है, फंक्शनिंग में कुछ अलग अलग चीज़ें दिख रही हैं बस। क्लियर? तो ये बात क्लोरोप्लास्ट की, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट के फंक्शन के रिगार्डिंग बात करते हैं, कंपैरिजन तो mitochondria के साथ बाद में कर ही लिया जाएगा, उसमें कोई बड़ा इशू है नहीं, ठीक है। आप ये याद रखो कि कंपैरिजन में तब तब करना बेहतर समझूंगा जब जब मुझे कोई एक भी सिमिलर या फिर ये कहिए बहुत सारी चीजें डिसिमिलर दिखाई देने लगी, कहीं पर भी सेम वर्डिंग आ गई दो डिस्क्रिप्शंस के अंदर, दो डिफरेंट टॉपिक्स के अंदर, तो मुझे उन्हें कंपेयर कर लेना चाहिए क्योंकि वो एक वर्ड बहुत बड़ा कंफ्लिक्ट क्रिएट कर सकता है। ओके, फंक्शंस में one, site of photosynthesis chloroplast है, ऑर्गेनिक एसिड्स बनते हैं, इनके पास में भी कुछ जीन्स होते हैं जिन्हें एक्स्ट्रा न्यूक्लियर जीन कहेंगे। ये तो mitochondria पर भी थे, तो इसलिए कोई नई बात नहीं हुई। तो लाइक mitochondria अनलाइक mitochondria एक अलग बात है। क्लोरोप्लास्ट भी एक बैक्टीरियल Cell की तरह काम करेगा। क्लियर? क्लोरोप्लास्ट भी एक बैक्टीरियल Cell होगा, ऐसा मैं आपसे कह रहा हूं। ठीक है, अगर क्लोरोप्लास्ट भी एक बैक्टीरियल Cell है तो ये जानिए क्लोरोप्लास्ट एज बैक्टीरियल, फिर gram negative bacteria. Clear? Chloroplast as gram negative bacteria. और जब chloroplast as gram negative bacteria होंगे तो उस चीज को समझो, क्या क्या बातें बता सकता हूं उसके बारे में, सुनिएगा बात ध्यान से। तो chloroplast as gram negative bacteria पढ़ते टाइम हम आ जाते हैं उस करेक्टर पे जो हम लोग देख रहे थे कि वो क्या क्या है। सेम वही कहानी, आउटर मेम्ब्रेन जैसे ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में मोर परमिएबल पोरिन्स के कारण थी, ये भी सेम mitochondria में भी ऐसा ही था। दूसरी बात, अपना नंबर बाइनरी फिजन से इंक्रीज करने वाले यानी सेल्फ डुप्लीकेशन करने वाले। तीसरी चीज, डीएनए प्रेजेंट है। चौथी चीज, सेवेंटी एस राइबोसोम प्रेजेंट है। क्लियर? प्रोटीन बनाने की इंफॉर्मेशन जीन के नाम पे डीएनए, प्रोटीन सिंथेसिस की साइट राइबोसोम, उसके लिए रिक्वायर्ड एनर्जी एटीपी सिंथेसिस, वो सब यहाँ पर है। जो हमने बैक्टीरिया में पढ़ा, जो हमने किसी बैक्टीरिया में पढ़ा हो, अभी mitochondria में पढ़ा, वो वाली बातें यहाँ क्लोरोप्लास्ट के लिए भी लागू होती हैं। ये तीन चीजें, ये तीन चीजें, सॉरी, ये चारों, second, third, fourth, fifth, these all four, ये चारों चीजें क्या कर रही हैं? ये चारों चीजें ऐसा एस्टेब्लिश कर रही हैं जैसे क्लोरोप्लास्ट भी क्या है, ऑटोनॉमस। क्लियर? क्लोरोप्लास्ट भी क्या है, ऑटोनॉमस है।
बात वही आके टिक गई, क्या ऐसा सही में है? क्या सही में क्लोरोप्लास्ट एक cell है, इंडिपेंडेंट cell है, पॉसिबल है क्या? क्या उसके पास ऑटोनॉमी है? सुनिए, मैं कह रहा हूं कि क्लोरोप्लास्ट जो है वो एक बैक्टीरिया के जैसा हो गया जो cell के अंदर शेल्टर ले रहा है, लेकिन कैसा बैक्टीरिया? ऑटोट्रॉफिक। mitochondria कैसा था? हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया था। ये ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया है, क्लियर? लेकिन कैसा? But requires certain proteins for which genes are present in nucleus. वही बात अगले वर्ड्स में लिख दी, ठीक है, वर्ड्स बदल दिए। mitochondria में भी तो ऐसे लिखा था, यहाँ पे भी लिख देता हूँ, इसमें क्या बड़ी बात हो गई। यहाँ पर भी बात लिख देता हूँ कि क्लोरोप्लास्ट में फंक्शन करने वाले प्रोटीन, सारे प्रोटीन क्लोरोप्लास्ट में फंक्शन करने वाले सारे प्रोटीन्स, क्लियर, के एंजाइम कहाँ मिलेंगे? प्रोटीन्स के जीन्स, सॉरी, प्रोटीन्स के जीन्स कहाँ पे मिलेंगे? तो एक तो मिलेंगे कहाँ? क्लोरोप्लास्ट में एंड टू न्यूक्लियस में, दोनों में होंगे, एक अकेली जगह पर नहीं मिलेंगे। क्लियर? तो क्लोरोप्लास्ट के ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया की बात करूं, but require certain proteins for which genes are present in nucleus, जिसके लिए जीन्स कहां प्रेजेंट है? Genes are present in nucleus also, certain, not all, certain. Okay, तो ये चीज याद रखो। इसका मतलब ये भी क्या हो गया? सेमी ऑटोनॉमस रह गया, फुल्ली ऑटोनॉमस नहीं है। तो क्या क्लोरोप्लास्ट इंडिपेंडेंट बैक्टीरिया है? नहीं, मैं कहता हूं क्लोरोप्लास्ट क्या है? से, सेमी ऑटोनॉमस cell ऑर्गेनल है। या क्लोरोप्लास्ट क्या है? बैक्टीरियल एंडोसिम्बायोंट है, बैक्टीरियल एंडोसिम्बायोंट होगा।
अंदर रहकर सिम्बायोसिस शो करने वाला। बैक्टीरिया ने कहा तुम मुझे, या फिर कहो क्लोरोप्लास्ट ने क्या कहा, क्लोरोप्लास्ट ने कहा तुम मुझे मेरे फंक्शन के लिए एंजाइम बना के दो, मैं उसके बदले तुम्हें फूड बना के दूंगा, यानी शुगर बना के दूंगा। ये खास चीज क्लोरोप्लास्ट ने करी और रिजल्ट आपके सामने है। उसे हम लोग एक सिम्बायोटिक cell के इक्विवेलेंट मानते हैं, सिम्बायोटिक बैक्टीरिया के इक्विवेलेंट मानते हैं, जो फ्री फ्री लिविंग अपनी पूरी मेटाबॉलिक एक्टिविटी नहीं कर सकते उन्हें क्या बोलोगे, सिम्बायोटिक बोल सकते हो या पैरासिटिक बोल सकते हो, यानी उसे डिपेंडेंट होना पड़ेगा। ये पैरासिटिक तो नहीं हुए, म्यूचुअल एसोसिएशन में गए हैं, जिस म्यूचुअल एसोसिएशन को हम लोग क्या बोल रहे हैं, सिम्बायोसिस। ओके, mitochondria और क्लोरोप्लास्ट इस तरीके से कंपेरेबल होने वाले हैं, याद रखिए। mitochondria और क्लोरोप्लास्ट अब कंपेयर कर लिए जाने चाहिए क्योंकि चीजें सेम और डिफरेंट दोनों हैं इनके अंदर। ओके, चलिए नेक्स्ट, क्लोरोप्लास्ट के फंक्शन मैंने आपको बता दिए थे। आप ये कहते हो कि क्लोरोप्लास्ट या क्या प्लास्टिड में भी एक फिनोमिना है जिसे कहते हैं पॉलीमॉर्फिज्म। इससे पहले लाइसोसोम्स में पॉलीमॉर्फिज्म पढ़ा था। लाइसोसोम्स पॉलीमॉर्फिक ऑर्गेनल्स होती हैं। कुछ याद आ रहा है पॉलीमॉर्फिज्म से? लाइसोसोम वो था जो समय के साथ जरूरत पड़ने पर फंक्शन बदल रहा था। गोल्जी एपराटस नहीं, गोल्जी एपराटस तो बेरूपिया है जो अपने आप को बदलता रहता है टाइम के साथ, फंक्शन नहीं बदलता। लाइसोसोम फंक्शनल फॉर्म्स बदल देते हैं, जिसकी फंक्शनल स्टेट्स बदलती हों उसे पॉलीमॉर्फिक बोल रहे हैं। और अगर ऐसा बोल रहे हैं तो आप कहते हो टोमेटोज के अंदर क्या मिला आपको, क्लोरोप्लास्ट थे पहले ग्रीन टोमेटोज, बाद में वो लाल हो गए। लाल टमाटर में क्या हो गया अब, क्रोमोप्लास्ट। ये सही है, कच्चा टमाटर खाओ तो उसमें कार्बोहाइड्रेट ज्यादा, पका हुआ खाओ तो प्रोटीन, ठीक है, अच्छा फ्रूट है, खाना चाहिए। Next, conical roots of carrot. Carrot के अंदर जो जड़ मिलती है, गाजर की बात कर रहा हूं मैं, वो रेड कलर की दिखाई देती है, रेडिश ऑरेंज दिखाई देती है, तो उसमें ल्यूकोप्लास्ट था जो क्रोमोप्लास्ट में कन्वर्ट हो गया है। ये चीज बता रहा है कि प्लास्टिड में भी पॉलीमॉर्फिज्म हो सकता है, एक से दूसरे फॉर्म में बदलना। पत्तियों में ग्रीन कलर की लीव्स जो यंग हैं फोटोसिंथेसिस कर रही हैं, ग्रीन है, लेकिन ऑटम सीजन के आने के टाइम हम कहते हैं कि वो क्लोरोफिल कंटेनिंग लीव्स जो होती हैं क्लोरोफिल के डिस्ट्रक्शन के बाद येलो दिखने लगती हैं। वो जब येलो दिख रही होंगी तो इसका मतलब है क्लोरोप्लास्ट नहीं रहे, क्रोमोप्लास्ट में बदल गए हैं। एजिंग, क्लियर, बुढ़ापा आ गया है पत्तियों में, सेनेसेंट लीव्स होने लग गई हैं। तो यानी आप कह रहे हो कि वहां पे क्लोरोफिल से क्लोरो सॉरी क्रोमोप्लास्ट का बनना हो रहा है, तो फंक्शन बदल गया, रोल बदल गया। तो इसलिए आप कहते हो कि प्लास्टिड में भी आपको पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलेगा।
ये थे double membrane bound cell organelles जो आज की क्लास में हम लोगों ने पढ़े हैं। नेक्स्ट हमारे पास डिस्कशन है कंपैरिजन का, mitochondria और क्लोरोप्लास्ट कैसे सेम और डिफरेंट हो जाते हैं। हम क्या दोनों को बैक्टीरियल एंडोसिम्बायोन्ट्स कह सकते हैं या सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनली कहें क्या, ये चेक करेंगे। हम पढ़ेंगे राइबोसोम्स और स्टार्ट करेंगे साइटोस्केलेटन। क्लियर, हमें राइबोसोम्स और साइटोस्केलेटन पढ़ना है। बहुत ही जल्द हम इस चैप्टर के कंक्लूजन की तरफ बढ़ रहे होंगे, लेकिन इससे पहले हम चैप्टर को कंक्लूड करें, ये बात याद रखो कि पीछे की क्लासेस की और आज करंट क्लासेस की भी डेली प्रैक्टिस पेपर को आप ज़रूर अटेम्प्ट करिए, ताकि आपको एक ऐसी फीलिंग आए कि जिसे हम कहते हैं कि आप एफिशिएंट भी बन गए, एक्यूरेट भी बन गए। आप 10 क्वेश्चन कर सकते हैं 10 मिनट के अंदर, वो दसों क्वेश्चन सही हैं तो उसे एक्यूरेट बोलते हैं। और फिर जब सब लोग ही उसे 10 मिनट के अंदर कर रहे थे तो आपको उसके लिए फास्टर होना पड़ेगा। 10 मिनट से कम टाइम में 10 क्वेश्चन को करना, एफिशिएंसी इंप्रूव करना, एक्यूरेसी बढ़ाना, दोनों चीज़ें, मैं तेज भी भागूं और सही भी भागूं, ये बहुत ज़रूरी है। क्लियर, रेस जीतने के लिए सिर्फ तेज भागना काफ़ी नहीं है, आपकी एक्यूरेसी यानी आपकी टेक्निक बड़ी काम करती है। तो याद रहिए, टेक्निक के लिए आपको चाहिए प्रॉपर प्लानिंग। प्लानिंग मिलती है यप मास्टर के साथ में। Clear, the best of the mentors across the nation आपको प्रोवाइड करते हैं एक सिंक्रोनाइज करिकुलम जिसमें आपकी प्रैक्टिस एनहांस हो और आपकी skills day by day improve होती चली जाए। NEET 2022 के प्रोग्राम के लिए अपने आप को रजिस्टर करिए और कोश-, कोशिश करते रहिए कि आप हमेशा अपने आप को इम्प्रूव करिए। Thank you for watching the classes on Yupp Master. All the best.